Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आपका हमारे इस शॉर्ट एक्सप्लेनर वीडियो में, जहां हम जानेंगे Raja Mahendra Pratap Singh के बारे में। इनके नाम पे हाल ही में एक यूनिवर्सिटी खुलने वाली है अलीगढ़ में, तो क्या इनकी हिस्ट्री है और क्यों हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंस रखते हैं ये, ये सब जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले Raja Mahendra Pratap Singh असल में एक जाट किंग थे, जाट कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, तो पॉलिटिकली काफ़ी सेंसिटिव ये एक, अ, कम्युनिटी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है पॉलिटिकली भी। पर अभी पॉलिटिक्स साइड रखते हैं और देखते हैं हमारे लिए प्रीलिम्स में कहाँ से ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्या क्वेश्चंस या कोई ऐसे टर्म्स हैं जो हमें पता होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, इनका एक और प्रचलित नाम था आर्यन पेशवा। आर्यन पेशवा के नाम से भी इनको जाना जाता था, राइट। ये क्या एक, अ, नॉन वायलेंस को सपोर्ट करने वाले व्यक्ति थे या नहीं थे? तो हाँ, वो भी थे, क्योंकि गांधी को भी फॉलो करते थे। अब मैं आपसे बोलूँ गांधी को फॉलो करते थे तो वॉर वॉर में तो कोई मतलब रहा नहीं होगा इनका, तो वो भी गलत है। इन्होंने बाल्कन वॉर में भी पार्टिसिपेट किया था। ये अफगानिस्तान में इन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद भी डिक्लेयर किया था। अफगानिस्तान में इंडिया की एक प्रोविजनल गवर्नमेंट भी बैठाई थी इन्होंने, जिसमें, जिसमें इन्होंने खुद को प्रेसिडेंट भी डिक्लेयर किया था। और 1932 में नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी इनको मनोनीत किया गया था। तो ये कई सारी चीज़ें हैं एक ही व्यक्ति के बारे में, थोड़ी क्लैरिटी यहाँ होनी ज़रूरी है जो हम कोशिश करेंगे अभी समझने की। सबसे पहले ये पैदा हुए थे कहाँ? हाथरस में और उत्तर प्रदेश में। अब जैसे मैंने बताया रॉयल फैमिली से थे, लेकिन इन्होंने काफ़ी कार्य किया अलग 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 एरियाज़ में, चाहे एजुकेशन हो, चाहे फ्रीडम स्ट्रगल हो, चाहे रिफॉर्म्स हो, हर जगह। तो इनके नाम से यूनिवर्सिटी स्टार्ट होने वाली है जो कि लौढ़ा विलेज कोल तहसील अलीगढ़ में शुरू होने वाली है और 14 सितंबर को प्राइम मिनिस्टर मोदी खुद इसकी फाउंडेशन स्टोन रखने वाले हैं। सबसे पहले बात कि भाई इतना सारा काम इन्होंने किया, कौन थे ये? तो जैसे मैंने बताया वहाँ से पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए और क्या इनकी हिस्ट्री थी। अगेन, अब रॉयल फैमिली से होने के बावजूद इन्होंने पॉलिटिक्स में शुरू से ही हस्तक्षेप रहा, इनका सहयोग किया और दो उन्नीस सौ ग्यारह में ये बाल्कन वॉर में भी शरीक हुए। और पहले ये स्टूडेंट थे Mohammedan Anglo Oriental Collegiate School के, जिसका नाम बाद में बदल के एम ई यू हो, हो गया, ए एम यू हो गया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कहा जाता है। यहाँ इन्होंने लैंड भी डोनेट किया था काफ़ी मात्रा में इस कॉलेज को, जहाँ पे अभी थोड़ा सा कंट्रोवर्सी भी चल रही है। तो सबसे पहले इन्होंने पहले बाल्कन वॉर में हिस्सा लिया, उसके बाद इन्होंने पढ़ाई बीच में ही छोड़ी इस कॉलेज में और ये गए अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में इन्होंने एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई इंडिया की सबसे पहले और खुद को प्रेसिडेंट डिक्लेयर किया, और वहाँ से इन्होंने जिहाद डिक्लेयर किया against colonial government of Britain. और अफगानिस्तान में सिर्फ थे ही नहीं, अफगानिस्तान की तरफ से बाकी देशों का भी इन्होंने भ्रमण किया और एक अवेयरनेस फैलाई कि कैसे ब्रिटिशर्स जो है इंडिया के खिलाफ और इंडिया में ब्रूटैलिटी कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ाई करी थी, तो वहाँ पे इनको बाद में फैसिलिटेट भी किया गया था 1977 में। तो Raja Mahendra Pratap Singh इसके अलावा ये जो अफगानिस्तान गए, जो इन्होंने बाल्कन वॉर में हिस्सा लिया, इसके अलावा इन्होंने जो साउथ अफ्रीका में गांधी जी का सत्याग्रह चल रहा था वहाँ भी बहुत चीज़ों में कंट्रीब्यूट किया।
और भी इनका रोल ये था कि जो इंडिया में जो पॉलिटिकल फिगर्स थे, चाहे वो Dadabhai Naoroji हो, Bal Gangadhar Tilak हो, उनके उनसे इंस्पायर होकर इन्होंने जो इंडिया में Swadeshi movement है उसमें भी कंट्रीब्यूट किया था। तो जो foreign-made clothes थे उनको जलाने की बात या उनके साथ असहयोग करने की बात पे इन्होंने जोर दिया। ये क्योंकि बाद में गांधीयन भी बन गए, गांधीयन फॉलोअर भी बन गए, तो नॉन वायलेंस में काफ़ी ज़्यादा विश्वास रखते थे ये बाद में। और इन्होंने पंचायती राज सिस्टम को आगे का सिस्टम बताया। इनका मानना था पंचायती राज सिस्टम अडॉप्ट करने से ही करप्शन में कमी आएगी और ग्रास रूट लेवल पे विकास हो पाएगा। तो गांधीयन भी थे और पंचायती राज में विश्वास ही रखते थे। और इनके नाम पे एक पोस्टल स्टैम्प भी आया और इनका नाम एक आर्यन पेशवा भी था। तो जो एक पूरी history थी इनकी, कहाँ से शुरू हुई और कहाँ तक जाती है वो सब हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसे मैंने बताया 1915 में इन्होंने एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई थी इंडिया की अफगानिस्तान में, और फिर बाद में नाइनटीन फोर्टीज़ के आसपास ये जापान भी गए थे, जहां इन्होंने एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ इंडिया बनाया था जापान में। और बाद में इन्होंने एक प्रेम महाविद्यालय भी खोला, गांधी जी के नॉन वायलेंस प्रिंसिपल पे चलते हुए इन्होंने प्रेम महाविद्यालय में एक तरह का ये पॉलिटेक्निक कॉलेज था जिसके अंदर चाहे वो पॉटरी हो, टेक्सटाइल हो, कारपेंट्री हो, मेटल वर्किंग हो, इन सभी के बारे में कोर्सेज चलाए जाने लग गए एक ही जगह पे। और इनका मानना था दुनिया एक फैमिली है और कैसे हम पुलिस और जो आर्मी पे खर्चा कर रहे हैं उसको कम करके हम कैसे एजुकेशन और बाकी डेवलपमेंट पे काम कर सकते हैं और कैसे हम डिसेंट्रलाइज तरीके से पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस रन कर सकते हैं, उससे हम और ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं। इन्हीं सब कारणों से इनको 1932 में नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी नमोनित, नमोनित किया गया था। और टेक्निकल कॉलेज मैंने बताया वृंदावन में इन्होंने खोला था, तो मथुरा वृंदावन के रीजन में काफ़ी ज़्यादा ही फेमस हैं अभी तक। और 1913 में जो इन्होंने गांधी, गांधीन कैंपेन साउथ अफ्रीका में हिस्सा लिया था, वहाँ भी अफगानिस्तान की ओर से इन्होंने इंडिया के, के खिलाफ, इंडिया में जो एट्रोसिटीज़ हो रही हैं उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाई थी। इसलिए इन, इन्होंने खुद को ही अपने आप को कहा था कि I am the servant of the powerless and the weak, right. और सबसे खास बात इतना ही नहीं, जब इंडिया आज़ाद हुआ तो नाइनटीन अराउंड फिफ्टी फाइव के आसपास, 57 में इन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी को इलेक्शन में हराया था एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। तो सोचिए जो व्यक्ति इतने लंबे समय से आ रहे हैं, इन्होंने उनको भी हराया था अटल बिहारी वाजपेयी को एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। तो ये है इनकी पूरी कहानी और ये बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है क्योंकि हम कंफ्यूज ना हो जाएं कि, अ, क्या ये गांधीयन थे या नहीं थे, या क्या इन्होंने इन वॉर्स में हिस्सा लिया था या नहीं लिया था। जो अभी कंट्रोवर्सी चल रही थी एएमयू की ज़मीन को लेके, उसमें विवाद ये है कि Raja Mahendra Pratap, अ, ने के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने लगभग 3 एकड़ ज़मीन इनको 1929 में 2 रुपये पर एनम के हिसाब से लीज पे दी थी। लेकिन यूनिवर्सिटी का मानना है कि, का कहना है कि बहुत सारी जो ज़मीन है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट से लीज पे ली गई थी, जो कि छावनी थी वहाँ पर एक समय में। अभी, अ, कैंटोनमेंट एरिया था अलीगढ़ का, वहाँ से जब वो जा रहे थे तो वहाँ से लीज पे लिया था सैयद अहमद खान ने, और बाद में वो इनको ट्रांसफ़र किया गया था। तो लेकिन इनका मानना था कुछ इन्होंने भी डोनेट किए थे, बाकी कई लोगों ने डोनेट किया था। तो ये बेसिकली कंट्रोवर्सी है जो हमारे लिए उतनी काम की नहीं, हमारे काम की history थी जो हमने जान ली। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and have a nice day.